अपने लिए जिए तो क्या जिए पर निबंध। निस्वार्थ सेवा का अर्थ है बिना किसी स्वार्थ के दूसरों की सेवा करना, इसी को परोपकार कहा जाता है। परोपकार शब्द की रचना पर उपकार से हुई है। पर का अर्थ है दूसरे तथा उपकार का अर्थ है भलाई। अतः परोपकार का अर्थ है दूसरों की भलाई। परोपकार में स्वार्थ भावना नहीं होती है। दूसरों की निस्वार्थ सेवा ही परोपकार अथवा परमार्थ की श्रेणी में आती है। स्वार्थ निहित कार्य अथवा सहयोग को परोपकार नहीं कहा जा सकता। प्रकृति के कण कण में परोपकार भावना व्याप्त है। सूर्य, चंद्र तथा वायु निस्वार्थ भावना से संसार को सेवा में सतत है। धरती, नदियाँ, समुद्र तथा वृक्ष क्या कोई शुल्क लेते हैं? प्रकृति जनित परोपकार को स्पष्ट करते हुए भर्तृहरि ने लिखा, पिबन्ति नदः स्वमेव नाभ्यः, स्वयं न खादन्ति फलानि वृक्षाः, नादन्ति शस्यं खलु वारिवाहा, परोपकार सताम विभूतयः। नदियाँ अपना जल कभी नहीं पीती, यद्यपि अनंत जल राशि समेट वे सारा जीवन अनवरत प्रवाहित होती है। वे वृक्ष अपने फल स्वयं नहीं खाते, आंधी और तूफान सहकर भी वे दूसरों को आश्रय देते हैं। बादल युग युगांतर से जल लाकर पृथ्वी के अंचल का सिंचन करते हैं, परंतु प्रतिदान अथवा प्रत्युपकार में कभी कुछ नहीं मांगते। प्रकृति परहित के लिए निरंतर अपना सर्वस्व अर्पित करती रहती है। अन्न के रूप में पृथ्वी अपने हृदय का रस निचोड़कर मानव की सुधा पूर्ति हेतु प्रस्तुत करती है, परंतु कभी फल नहीं चाहा। गोस्वामी जी कहते हैं, तुलसी संत सुअम्ब तरु फलही फलही पर होत, इतते वे पाहन हनै उतते वे फल देत। रहीम जी भी सज्जन व्यक्ति के जन्म का उद्देश्य परोपकार मानते हैं। वृक्ष कबहू न फल बखै, नदी न संचे नीर, परमारथ के कारणे साधुन धरा शरीर।
प्रकृति की इस परहित भावना को व्यक्त करते हुए मैथिली शरण गुप्त ने लिखा, निज हेतु बरसता नहीं व्योम से पानी, हम हो समष्टि के लिए व्यष्टि बलिदानी। मनुष्य सांसारिक जीवों में इसलिए श्रेष्ठ माना जाता है क्योंकि उसमें परोपकार की भावना होती है। अन्यथा भोजन, विश्राम तथा मैथुन क्रिया तो मनुष्य और पशु समान रूप से करते हैं। पशु परहित की भावना से शून्य होते हैं। पशुओं के सभी कार्य केवल अपने लिए होते हैं और मनुष्य और पशु में यही भिन्नता है। गुप्त जी इस अंतर को स्पष्ट करते हुए लिखते हैं, यही पशु प्रवृत्ति है कि आप आप ही चरे, मनुष्य है वही कि जो मनुष्य के लिए मरे। भारतीय संस्कृति मानव मात्र की कल्याण भावना से ओतप्रोत है। बहुजन हिताय तथा बहुजन सुखाय भारतीय संस्कृति के आधार रहे हैं तथा विश्व कल्याण और उसकी भावना इस प्रकार व्यक्त की गई है। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा काश्चित् दुख भाग भवेत्। परोपकारी व्यक्ति को दूसरों के आशीर्वाद तथा शुभ संदेश अनायास ही प्राप्त होते हैं, जिससे जीवन में सुख समृद्धि, चेतना तथा स्फूर्ति का संचार होता है। परोपकारी का परिचय क्षेत्र बढ़ता है। उसे समाज में यश, आदर, सम्मान, प्रतिष्ठा मिलती है। उसके व्यापार तथा कारोबार पर ईमानदारी की छाप लगती है, जो उसके प्रचार तथा प्रसार में सहायक है। परोपकारी व्यक्ति में सदाचारी आदि गुण अनायास ही आ जाते हैं। वह इतिहास पुरुष बन जाता है।